HINDI CLUB में फिर से आपका एक बार स्वागत है। ये वीडियो विशेष रूप से STET से संबंधित है, यानी माध्यमिक और उच्च माध्यमिक से संबंधित है। ये दैनिक भास्कर न्यूज़पेपर का कटिंग है, आज का है, यानी 11 अगस्त 2019 का, पेज नंबर 8। अगर देखा जाए पटना संस्करण में ये आपको पेज नंबर 4 पे मिलेगा। इसमें देखेंगे तो इसमें हेडिंग है STET के लिए होगा ऑनलाइन आवेदन, साल के अंत तक परीक्षा। बिहार बोर्ड माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2019 की तैयारी शुरू। इसमें विशेष कुछ खास नहीं है, बस ये बताया गया है कि STET के लिए होगा ऑनलाइन आवेदन और साल के अंत तक होगा परीक्षा। लगभग 5 लाख आवेदक होने का अनुमान। ये सारी न्यूज़ हम आपको दिखाएंगे विस्तृत रूप से। अभी हम हैं मथुरा और आगरा के ट्रिप पे आए हैं, तो थोड़ा सा बिजी हैं, लेकिन फ़िलहाल ये विशेष न्यूज़ था इसलिए आपको यहाँ से भी दे दे रहे हैं। और साथ में मैं आपको बता दूं कि ये न्यूज़ आपको दैनिक, अ, हिंदुस्तान में भी होगा, यानी हिंदुस्तान का जो न्यूज़पेपर आप लोग देखते हैं उसमें भी होगा। चलिए वही हम आपको पीडीएफ के रूप में दिखा देते हैं, उसमें भी ये न्यूज़ है। ये हिंदुस्तान न्यूज़पेपर का कटिंग है, आज का है, यानी 11 अगस्त 2019 का, पटना का संस्करण है, पेज नंबर 10। इसमें नीचे चलेंगे तो आपको मिल जाएगा यहाँ पे STET से संबंधित न्यूज। STET 2019 की तैयारी शुरू, परीक्षा के लिए आवेदन के लिए मॉनिटरिंग तक की व्यवस्था ऑनलाइन होगी, फीस भी ऑनलाइन। यहाँ पे देखेंगे फीस भी ऑनलाइन होगा। ये न्यूज़ कहाँ से लिया गया है तो मैं आपको बता दूं कि जो टेंडर निकला है वहीं से ये न्यूज़ आया है। यहाँ पे जूम करके फीस ऑनलाइन के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। फीस भी ऑनलाइन ही जमा करनी होगी। STET में B.ED वाले ही आवेदन कर पाएंगे। ये पहले से हमने आपको बताया है कि अगर STET में आवेदन करना चाहते हैं तो आपको B.ED अनिवार्य है। डीएड वाले, अ, इसमें भाग नहीं ले सकते हैं। B.ED आपके पास है, ग्रेजुएशन है तो नाइन टू टेंथ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप एलेवन ट्वेल्थ में जाना चाहते हैं, उसके लिए पेपर 2 के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास पीजी यानी एमए, एमएससी या पीजी पोस्ट ग्रेजुएट होना चाहिए। सब चीज़ एक ही है, नाम अलग-अलग हैं, अलग-अलग हैं, इसलिए तो हमने नाम ले लिया। और इसके साथ ही B.ED होना चाहिए तो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। आगे इसमें लिखा गया है परीक्षा में फर्जीवाड़े पर रोक के लिए विशेष व्यवस्था की जाएगी। जिस एजेंसी को परीक्षा संचालन की जिम्मेदारी मिलेगी उसे परीक्षा का, परीक्षा पर अटेंडेंट के लिए बायोमेट्रिक और थंब इंप्रेशन की व्यवस्था करनी पड़ेगी। Real time biometric based attendance तथा फेस कैप्चरिंग सिस्टम लगाया जाएगा। परीक्षा मॉनिटरिंग ऑनलाइन बोर्ड कार्यालय से की जाएगी। पोर्टेबल मनी, अ, मशीन की व्यवस्था की जाएगी। प्रत्येक 100 अभ्यर्थियों पर एक सेट की व्यवस्था होगी। ये सारे चीज़ आपको, अ, मिल जाएंगे। कहाँ पे मिल जाएंगे तो STET का जो अभी टेंडर निकला है उसमें सारा विस्तार रूप से दिया गया। जल्द ही उस पर हम एक वीडियो लेके आएंगे, एक एक चीज़ बताएंगे कि कहाँ कहाँ अप्लाई करना है, किस किस ज़िले में होने की संभावना है, मतलब कितने जगह सेंटर बनने की संभावना है, वो सारे चीज़ हम आपको बताने की कोशिश करेंगे। यहाँ आगे दिया गया है पटना वरीय संवाददाता, बिहार बोर्ड ने माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा STET 2019 की तैयारी शुरू कर दी है। 2019 के अंत परीक्षा के आयोजन की संभावना है। चलिए यहाँ पे रुकते हैं, थोड़ा सा जानते हैं। देखिए ये 2019 के अंत तक क्यों बोला गया है, ये अंत तक यानी दिसंबर तक। तो दिसंबर में आपको स्टार्टिंग में एग्जाम नहीं होगा, लास्ट तक में भी हो सकता है, बोर्ड पहले से तैयारी कर रही है, मे भी हो सकता है। क्यों हो सकता है वो हम आपको बता दें। जैसे मैं इससे पहले हमने वीडियोस जो बनाए थे उसमें दिखाया था हमने लाइव जब चर्चा हो रही थी, तो वहाँ पे उन्होंने बताया था, आर के महाजन जी ने जो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, उन्होंने बताया था कि हम एग्ज़ाम लेंगे लेकिन जिस सब्जेक्ट में वैकेंट सीट रहेगा उसी के लिए हम एग्ज़ाम लेंगे। अब यहाँ पे बात आती है कि वैकेंट सीट की, वो देखिए छठे चरण का आवेदन लिया जाना है, फिर उस पर क्या होगा, नियोजन होगा। नियोजन होने के बाद अगर सीट बच जाते हैं तो होगा, ये नवंबर तक कंप्लीट हो जाएगा। नवंबर तक कंप्लीट मतलब नियोजन पत्र बांट दिया जाएगा। तो उस पर एक नज़र भी रखिएगा और देखिएगा कि कितने सीट का मतलब बच रहे हैं, और जिस तरीके से सीट बचेंगे उसी तरीके से वो एग्जाम लेंगे। तो साइंस वाले तो लगभग कंफर्म ही रहेंगे, बचे सोशल साइंस वाले को उनका थोड़ा सा सस्पिशन है कि किस तरह का होगा मे बी, लेकिन मुझे जहाँ तक लगता है नाइन्थ टेंथ का होना ही चाहिए सारे सब्जेक्ट का, इसलिए होना चाहिए क्योंकि मुख्यमंत्री का ये कहना था कि जितने भी पंचायत हैं, जितने भी पंचायत है, सभी पंचायत में आपका स्कूल होगा, नौवीं की वहाँ पढ़ाई होगी, नौवीं दसवीं की। जैसे मेरे मेरे एरिया में भी नौवीं दसवीं के पढ़ाई इस समय स्टार्ट हुआ, तो वहाँ तो टीचर चाहिए ही। तो इतना तय रखिए कि दिसंबर में भी, दिसंबर में भी नहीं, जनवरी फरवरी मार्च तक जरूर हो जाएगा। और ये भी तय रखिए कि अप्रैल में आपका सारा चीज़ फिट रहेगा। फिट मतलब हो सकता है स्कूल में आप जा सकते हैं, हाई स्कूल वाले। क्यों जा सकते हैं? क्योंकि अप्रैल से स्टार्ट होगा नया सेशन और उसमें टीचर उन्हें हर हालत में चाहिए। नौवीं दसवीं की पढ़ाई उन्हें स्टार्ट करना है, अप्रैल तक टीचर उन्हें चाहिए। तो अप्रैल तक टीचर चाहिए मतलब मार्च अप्रैल से मे बी फॉर्म अप्लाई होना स्टेट के लिए स्टार्ट हो जाए। किसके लिए? नियोजन के लिए। मतलब जैसे अभी वन टू फाइव के लिए हो रहा है, वैसे ही एग्जाम लेने के बाद वो क्या करेंगे, तो नियोजन के लिए वो अप्लाई कराना शुरू कर देंगे। याद रखिएगा ये चीज़ अप्रैल में उन्हें चाहिए, तो मे बी मार्च से लेकर अप्रैल तक अप्लाई करेंगे, मतलब अप्रैल मई जून जुलाई, मतलब इतने मंथ के अंदर आप लोग स्कूल में हो सकते हैं, निश्चित ही हो सकते हैं, क्योंकि अगले साल इलेक्शन है नवंबर दिसंबर तक, उससे पहले आप स्कूल में होंगे। तो बाबू अभी से तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, कुछ मत कीजिए, मेरे वीडियोस नहीं आ रहे हैं। आ, मैं आपको बता दूं कि कुछ दिन थोड़ा हमको भी घूमने का मौका मिलना चाहिए। मैं अभी यहाँ मथुरा में स्टे किया हूँ होटल में और अभी मैं आज आगरा जा रहा हूँ। तो अगर कहिएगा तो लाइव आगरा का मैं विज़न आपको दिखा दूंगा कि वहाँ आगरा में क्या क्या है। अगर देखना चाहेंगे तो कमेंट कीजिएगा। और फिलहाल एग्ज़ाम के लिए मैं आपसे प्लीज़ बाबू रिक्वेस्ट है कि आप बिहार के रहने वाले हैं, बिहार में जो बुक चलते हैं, नाइन टेंथ की तैयारी कर रहे हैं तो नाइन टेंथ का बुक पढ़िए ना, बाकी सब तैयारी होगा, लेकिन नाइन टेंथ का बुक पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। आप वन टू एट का फॉर्म भरिएगा, वन टू एट में टीचर बनिएगा, बीटेट पास हैं, STET पास है, ठीक है, पढ़, वो पास है टीचर बन जाइएगा। लेकिन मैं कहता हूँ कि अगर आप माध्यमिक के भी टीचर बन सकते हैं तो क्यों छोड़ेंगे, पैसा भी तो ज़्यादा मिलेगा, काम भी कम होगा। वो सारी चीज़ हम बाद में डिस्कस करेंगे, लेकिन फिलहाल आपसे यही कहेंगे ठीक है फॉर्म अप्लाई कीजिएगा, सारा चीज़ कीजिएगा, लेकिन STET की तैयारी शुरू कर दीजिए। जो अभी तक पास आउट नहीं हुए हैं वो तो निश्चित रूप से करें, लग जाए, आंख बंद करके लग जाए, बहुत ज़रूरी है आपका तैयारी करना। लेकिन जो टीचर बन भी रहे हैं उनसे भी कहेंगे कि लग जाइए फिर से STET में, जैसे STET की तैयारी हो रही थी वैसे ही चलिए STET की तैयारी करते हैं, जैसे हमने बीटेट पास किया वैसे ही चलिए STET की तैयारी करते हैं, फिर से पास आउट होते हैं और नाइन टेंथ के टीचर बनते हैं, क्योंकि एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, ये अपॉर्चुनिटी दोबारा नहीं मिलने जा रही है। आपको फिर से मैं बता दूं कि B.ED होना अनिवार्य है। B.ED होगा बाबू तभी इस फॉर्म को आप भर पाओगे, नहीं तो नहीं। कमेंट बॉक्स में ये मत पूछिएगा कि सर ग्रेजुएट हैं, जो भी एमए किए हैं भर देंगे फॉर्म, नहीं भर सकते हैं, B.ED होना अनिवार्य है, ये चीज़ हमेशा याद रखिएगा। और इसमें इसमें कुछ दिया गया, इसमें तो मुझे नहीं लगता कि कुछ इन्होंने दिया होगा। ऑनलाइन आवेदन के बाद अपने आवेदन में सुधार कर सकेंगे, जैसे नाम पिता, नाम पिता माता का नाम, कैटेगरी एवं दोनों पेपर विषयों के लिए सुधार कर सकेंगे। सेंटर और भाषा चॉइस का भी मौका मिलेगा, अगर सेंटर का भी मौका मिलेगा, भाषा चॉइस का भी मौका मिलेगा, ये सारे तो फॉर्म में होते ही हैं। पाँच लाख से अधिक अभ्यर्थियों को शामिल होने का अनुमान, तो पाँच लाख उसमें लिखा गया है। जब टेंडर हम आपको लाइव दिखाएंगे, अभी यहाँ है तो थोड़ा उसको दिखाना आ, मुश्किल है क्योंकि उसको पढ़ के स्टेप बाय स्टेप आपको समझाना होगा। पहले अंडरलाइन करूंगा मैं कि कौन-कौन सी बातें टेंडर की मुख्य हैं जो आपको बताऊं। वहाँ लिखा गया है कि कम से कम मतलब पाँच लाख अभ्यर्थी होने की संभावना, ऐसे करके लिखा गया है। फिर वहाँ सेंटर की भी संभावना दी गई, कितने जगह सेंटर बनेगा, पूरा लिस्ट, मतलब नाम तो नहीं दिया गया लेकिन उसमें लिस्ट में है। दो तीन मिनट मैंने देखा था, वो सारी चीज़ हैं। तो आपसे यही कहूँगा कि जिस क्लास की, अभी सुन लीजिए आप, फिर से मैं बता देता हूँ कि जिस क्लास की आपको तैयारी करनी है, जैसे अगर आपका मैथ है, मैथ के साथ फिजिक्स है और सपोज इसके साथ कोई भी सब्जेक्ट हो जैसे केमिस्ट्री वगैरह कुछ भी हो, तो आपको पढ़ना क्या है याद रखिएगा, नियोजन में आपको प्रॉब्लम हो सकती है। मैथ और फिजिक्स दोनों नाइन टेंथ की बुक पढ़ लीजिए, कितना क्वेश्चन आएगा, क्या आएगा, किस तरह का पैटर्न होगा, वो सारी चीज़ छोड़ के पढ़ लीजिए, ठीक है। बाकी सब मैं बाद में बताऊंगा। अगर आप साइंस के हैं, जैसे केमिस्ट्री है, बटनी है, जूलॉजी है, तो इसके टीचर बनने के लिए आप क्या करेंगे, तो ये तीनों सब्जेक्ट ना, मतलब बायोलॉजी, बटनी, जूलॉजी आ गया उसमें, और केमिस्ट्री, दोनों सब्जेक्ट पढ़ लीजिए। आपको मैथ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है और आपको फिजिक्स पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका बटनी, जूलॉजी, केमिस्ट्री है तो याद रखिए यही दो सब्जेक्ट पढ़ लीजिए, मतलब बुक से निकाल के पढ़ लीजिए। कहाँ का बुक होगा, तो साइंस वाले तो एनसीईआरटी बुक पढ़ेंगे, लेकिन जो सोशल साइंस के हैं वो बिहार पब्लिकेशन का जो बुक आता है वो पढ़ लें, और नहीं तो भारती भवन, मैं कहूँगा बिहार पब्लिकेशन का पहले ख़त्म कर लें, फिर भारती भवन को उठाएंगे आप लोग। तो वो चीज़ आप करेंगे। नाइन्थ टेंथ का बुक पढ़ेंगे नौवीं दसवीं शिक्षक बनने के लिए, ग्यारहवीं बारहवीं शिक्षक बनना चाहते हैं तो ग्यारहवीं बारहवीं का बुक पढ़ेंगे। ग्यारहवीं बारहवीं में केवल एक ही बुक पढ़ना है, जैसे मेरा केमिस्ट्री है तो मैं केवल केमिस्ट्री पढ़ूंगा, मेरा फिजिक्स है तो केवल मैं, मैं फिजिक्स पढ़ूंगा, वो सौ मार्क्स का होगा। जो लैंग्वेज वाले बच्चे हैं वो कैसे तैयारी करेंगे, तो लैंग्वेज वाले बच्चे में केवल लैंग्वेज पढ़ना होता है। जैसे मेरा इंग्लिश लैंग्वेज है तो मैं केवल इंग्लिश का तैयारी करूंगा और साथ में मुझे ग्रामर भी देखना होगा। तो मैं नौवीं दसवीं का जो लिटरेचर का बुक है उसे मैं पूरा पढ़ूंगा और साथ में मैं ग्रामर पढ़ूंगा। ग्रामर थोड़ा सा लेवल हाई होता है, ये प्रीपोजिशन वगैरह कंजक्शन वगैरह से भी क्वेश्चन होते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स वगैरह भी आते हैं। तो इस सारी चीज़ पे ज़रूर देखिएगा, <coughs> ज़रूर ध्यान दीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है अगर आप पास आउट होना चाहते हैं तो। और हिंदी का भी हिंदी ग्रामर हो जाएगा और आपका हिंदी लिटरेचर हो जाएगा, मतलब नौवीं दसवीं में जो बुक चलता है उससे जरूर क्वेश्चन आएंगे, अस्सी क्वेश्चन रहते हैं। इसके अलावा संस्कृत का भी सेम है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हम आपको जल्दी देंगे, थोड़ा सा और वेट कर लीजिए, लेकिन फिलहाल इसको जरूर पढ़ लीजिए। प्रीवियस ईयर से क्वेश्चन तो नहीं आते, लेकिन थोड़ा सा आपको ये हो जाएगा कि किस तरह के प्रश्न थे, वो सारा चीज़ हम लेके आएंगे। लेकिन फिलहाल आप तैयारी करना जरूर स्टार्ट कर दें, बहुत ज़रूरी है। और आप देख भी सकते हैं शिक्षक पात्रता परीक्षा वर्ष के अंत तक संभव, ऐसी संभावना जताई जा रही कि होगा, निश्चित ही होगा, कंफर्म रहिए होगा। दिसंबर तक नहीं होगा लेकिन जनवरी तक जरूर होगा, क्योंकि नवंबर लास्ट तक ये लोग बताएंगे कि किस में कितने सीट है। मुझे लगता है सोशल साइंस का भी होगा। देखिए मैं किसी का ये नहीं कहता हूँ कि एग्जाम नहीं होगा, सारा का एग्जाम हो, सारे लोग भर्ती हो, लेकिन अगर होता है सोशल साइंस में तो आपको क्या पढ़ना होगा ये हम आपको बता देते हैं। अगर होता है तो बाद में हमसे ये मत कहिएगा कि सर आप बोल रहे थे होगा होगा, क्यों नहीं हो रहा है, ये हम नहीं जानते। सरकार देखिए नौ नौवीं का प्रत्येक पंचायत में चलाना जारी है, मतलब स्कूल खोलना जरूरी है, जो भी अपग्रेड करना जरूरी है स्कूलों को, तो वहाँ पे तो एग्ज़ाम होना ही चाहिए। क्यों होना चाहिए कि मान लीजिए आपके पंचायत में एट तक पढ़ाई होता था, वहाँ नौवीं दसवीं स्टार्ट हो गया। मेरे पंचायत में भी सेम कंडीशन है, उनके पंचायत में भी सेम कंडीशन है। तो एक ब्लॉक में इतने सारे पंचायत में टीचरों की आवश्यकता है, वो सोशल साइंस के भी टीचर को कितना समायोजन कर सकते हैं प्रत्येक पंचायत में करना है तो।
लेकिन मैं भी समायोजन कर दें, नहीं चाहें तो अलग बात है, लेकिन मुझे जहाँ तक संभावना है कि उन्हें चाहना चाहिए, एग्जाम वो भी दें, उनकी भी भर्ती हो, नहीं तो अपग्रेड नहीं करें, अपग्रेड करेंगे तो वहाँ टीचर चाहिए ही। तो उसके लिए क्या करना है, तो जैसे मैं आपका देखिए यहाँ पे दो कंडीशन हमेशा याद रखिएगा लगेगा, आपका इतिहास और आपका भूगोल होना चाहिए। सब्सिडी में भी हो सकता है, आप याद रखिए इतिहास और भूगोल में आपको पास होना, सब्सिडी में भी हो सकता है। अब यहाँ पे आप कंडीशन पूछेंगे कि सर सब्सिडी में है लेकिन आपको वेटेज नहीं दिया जाएगा, वेटेज पांच अंक का मिलता है, जैसे आज के न्यूज़पेपर में होगा वेटेज से संबंधित में भी, तो वो आपको वेटेज नहीं मिलेगा STET में। वेटेज भी आ, मिलता है STET में नहीं, जब बहाली होगा नियोजन होगा तब। तो वेटेज किस तरीके से मिलता है, तो पांच अंक एक्स्ट्रा जुड़ जाते हैं अगर इतिहास से किए हैं, इतिहास नागरिक भूगोल से किए हैं तो पांच अंक आप में ज़्यादा मिल जाता है। सॉरी, इतिहास और भूगोल से किए हैं वो ऑनर्स पेपर है तो आपको पांच अंक वेटेज में ज़्यादा मिल जाता है। तो अगर ये सब्जेक्ट है तो वेटेज आपको मिलेगा, नहीं भी है लेकिन सब्सिडी में है तो भी आप एग्जाम दे सकते हैं, लेकिन दोनों मतलब जरूरी है सब्जेक्ट। अब यहाँ पे बात करते हैं तैयारी कैसे करेंगे। जैसे आपका इतिहास है, नागरिक है, कोई ये सब्सिडी का एक पेपर उठा लिया आपने और इतिहास है, तो दोनों का तैयारी कीजिए, दोनों में से क्वेश्चन आते हैं। जैसे इतिहास का देते देते हैं वो लोग STET में, नागरिक का देते हैं और भूगोल का देते हैं, अर्थशास्त्र का देते हैं। ये चार पेपर तो हमने देखे हैं, तो इनसे जरूर क्वेश्चन आपके आएंगे, तो इसकी भी तैयारी आप करना स्टार्ट कर दीजिए। विशेष बहुत सारी चर्चाएं हैं, लेकिन इन सारे सब्जेक्ट का तैयारी कीजिए। STET में निश्चित ही संभावना है कि एग्जाम होगा, तो तैयारी कीजिए आप दो दो सब्जेक्ट, यानी पचास नंबर आपका इतिहास रहेगा तो पचास मार्क्स का आपका नागरिक रहेगा, यानी पॉलिटिकल साइंस रहेगा, तो दोनों का पचास पचास नंबर सौ नंबर हो गए, और पचास नंबर का आपका रीजनिंग होता है, जिसमें आपके साइकोलॉजी के भी प्रश्न यानी शिक्षण कला के भी प्रश्न इंक्लूड होते हैं। कोई डेढ़ सौ का प्रश्न होता है, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती। ये सारा चीज़ पहले ही हमने वीडियो में बना के रखा है। और भी कोई प्रश्न छूटता है तो जरूर पूछिए, मेरे वीडियो जल्दी आएंगे और निश्चित ही आएंगे। और फिलहाल आपसे जरूर कहेंगे कि नाइन टेंथ की तैयारी कर रहे हैं तो दो सब्जेक्ट लेके नाइन टेंथ का बुक पढ़ लीजिए। अगर एलेवेंथ की तैयारी कर रहे हैं तो केवल एक सब्जेक्ट जो भी आपका पीजी जिससे किए हैं वो वो मतलब देख के तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिए, उसे सौ मार्क्स रहेंगे, नाइन टेंथ में पचास पचास मार्क के दो विषय रहेंगे। ये बस कीजिए, आप बुक पढ़ लीजिए, रेस्ट ऑल हम आपको फिर से आगे गाइड करते रहेंगे। इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक आप देखते रहें HINDI CLUB को। धन्यवाद।
सब्सक्राइब कीजिए HINDI CLUB को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।